StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Nikola Tesla. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, साइंस के इतिहास में कुछ ऐसे नाम हमेशा सामने आते रहते हैं जिन्होंने अपने इन्वेंशंस और साइंटिफिक थियोरी से खुद को लेजेंड साबित किया। Albert Einstein, Galileo Galilei, Marie Curie, Isaac Newton जैसे अनगिनत साइंटिस्ट्स ने न सिर्फ साइंस का चेहरा बदला बल्कि ह्यूमैनिटी को जैसे एक नई दिशा दी। लेकिन इन सभी साइंटिस्ट्स या इन्वेंटर्स में एक चेहरा ऐसा है जिसने शायद मॉडर्न वर्ल्ड में लोगों के जीवन के हर पहलू को प्रभावित किया है, और वो साइंटिस्ट हैं nikola tesla. चाहे टीवी रिमोट जैसे एक छोटी सी चीज हो या फिर computers, smartphones, laser beams, X-rays, radio, robotics, modern alternating current supply system etcetera, इन सभी के इन्वेंशन में कहीं ना कहीं nikola tesla का योगदान जरूर रहा है। साइंटिस्ट, फिजिसिस्ट, इंजीनियर, इन्वेंटर, ये सभी शब्द nikola tesla के व्यक्तित्व को समझने के लिए शायद काफी नहीं है। यही नहीं, साइंस की दुनिया में आज tesla मैड साइंटिस्ट के नाम से भी प्रसिद्ध हैं। तो क्या nikola tesla को अब तक का सबसे ग्रेटेस्ट इन्वेंटर कहा जा सकता है? आज की इस कहानी में हम आपको ले चलते हैं nikola tesla के अद्भुत जीवन के सफर पर, जहां हम उनके संघर्ष की कहानी को समझेंगे और देखेंगे उनके कुछ महत्वपूर्ण इन्वेंशंस के बारे में। शुरू करते हैं उनकी अर्ली लाइफ से। Early life of Nikola Tesla. दोस्तों, nikola tesla का जन्म 10 जुलाई 1856 को आज के क्रोएशिया में हुआ। उनके पिता मिल्यूटिन tesla एक चर्च के प्रीस्ट थे। उनकी मां डूका मैंडीच अपने घर पर ही अलग-अलग तरह से टूल्स और मैकेनिकल अप्लायंसेस बनाया करती थी। tesla अक्सर अपनी क्रिएटिव एबिलिटीज का श्रेय अपनी मां के जेनेटिक्स और उनके इन्फ्लुएंस को दिया करते थे। 1861 में tesla ने अपनी प्राइमरी एजुकेशन शुरू की, जहां उन्होंने जर्मन, अरिथमेटिक और रिलीजन की पढ़ाई की। 1870 में वो क्रोएशिया की कार्लोवैक सिटी में मूव कर गए, जहां उन्होंने हाई स्कूल एजुकेशन शुरू की। यहां पर उनके फिजिक्स प्रोफेसर इलेक्ट्रिसिटी के कुछ छोटे-मोटे एक्सपेरिमेंट्स और डेमोन्स्ट्रेशंस किया करते थे। क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी इस दौरान एक नया कॉन्सेप्ट था, इसलिए जाहिर है कि यह उनके लिए एक नया अनुभव था। tesla ने आगे चलकर बताया कि उन्हें इस मिस्टीरियस फिनोमेना के बारे में और जानने की इच्छा थी। उनकी मेमोरी इतनी शार्प थी कि वो इंटीग्रल कैलकुलस जैसे कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल ऑपरेशंस अपने दिमाग में ही सॉल्व कर लिया करते थे, जिसके कारण कई बार उनके टीचर्स उन पर चीटिंग का इल्जाम लगाते। खैर, इसके बाद 1875 में वो ऑस्ट्रिया के इंपीरियल रॉयल टेक्निकल कॉलेज में भर्ती हुए। शुरू में उनका परफॉर्मेंस अच्छा था, लेकिन जल्द ही वो कॉलेज में फेल होने लगे और कॉलेज छोड़कर चले गए। फिर 1880।
ऑफ प्राग में फिलॉसफी की पढ़ाई की और फिर 1881 में वो बुडापेस्ट हंगरी मूव कर गए, जहां उन्होंने बुडापेस्ट टेलीफोन एक्सचेंज में काम किया। वहां वो चीफ इलेक्ट्रिशियन की पोजीशन पर काम कर रहे थे। अपनी नौकरी के दौरान उन्होंने कंपनी के सेंट्रल स्टेशन के इक्विपमेंट में काफी इंप्रूवमेंट्स किए और एक टेलीफोन रिपीटर और एम्पलीफायर को एकदम परफेक्ट बनाया, जिसके लिए उन्हें ना ही कभी क्रेडिट दिया गया और ना आगे चलकर उनके इस इनोवेशन को डॉक्यूमेंट किया गया। दोस्तों, tesla के जीवन का टर्निंग पॉइंट तब आया जब 1882 में उन्हें पेरिस में कॉन्टिनेंटल एडिसन कंपनी में नौकरी मिली। आइए जानते हैं कैसे tesla ने यहां अपने शोध को आगे बढ़ाया। Tesla एंड एडिसन। दोस्तों, ये कंपनी थॉमस एल्वा एडिसन ने शुरू की थी, जिन्हें अक्सर लाइट बल्ब के शुरुआती प्रोटोटाइप्स बनाने का श्रेय दिया जाता है। यहां पर tesla को प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का फायदा मिला। इंजीनियरिंग और फिजिक्स में उनकी एडवांस्ड नॉलेज देखकर जल्द ही उन्हें डायनामोज और इलेक्ट्रिकल मोटर्स की डिजाइनिंग और इंप्रूवमेंट में काम दे दिया गया। इसके बाद 1884 में उन्हें एडिसन की कंपनी ने न्यूयॉर्क भेजने का फैसला किया, जहां वो एडिसन मशीन वर्क्स में काम करने लगे। छह महीने तक उन्होंने यही काम किया, जिसके बाद उन्होंने कंपनी छोड़ दी। उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में बताया कि एडिसन ने उन्हें एक टास्क कंप्लीट करने का चैलेंज दिया और बदले में $50,000 का बोनस देने का ऑफर किया। tesla के सक्सेसफुल होने के बावजूद उन्हें यह बोनस नहीं दिया गया। थॉमस एडिसन के शब्दों में, Tesla, you don't understand our American humour. ऐसा कहकर एडिसन ने उनके बोनस को सिर्फ एक जोक बताकर टाल दिया और शायद यही tesla के कंपनी छोड़ने का कारण बना। एडिसन कंपनी छोड़ने के बाद nikola tesla ने खुद की एक कंपनी शुरू करने का प्रयास किया। आइए देखते हैं कैसे। Tesla electric company. Edison company छोड़ने के बाद 1885 में उन्होंने Tesla electric light and manufacturing company शुरू करने की कोशिश की। उन्हें फाइनेंसर्स भी मिल गए और अगले एक साल उन्होंने पेटेंट्स पाना शुरू किया। उन्होंने डीसी जनरेटर का एक इंप्रूव्ड वर्जन निकाला और यूएस में यही उनका पहला पेटेंट बना। tesla के इन्वेस्टर्स को उनके न्यू आइडियाज प्रॉमिसिंग नहीं लगे और उन्होंने tesla की कंपनी को छोड़ दिया, जिसके बाद tesla के पास फाइनेंस की कमी हो गई। tesla ने अपनी biography में अपने जीवन के इस समय को बड़ा कठिन बताया, जब उन्हें एक इलेक्ट्रिकल रिपेयरिंग जॉब्स तक में काम करना पड़ा। 1886 में tesla ने ऑल्टरनेटिंग करंट के फील्ड में रिसर्च शुरू की। उन्हें दो फाइनेंसर्स फिर से मिले, जिनकी मदद से उन्होंने tesla इलेक्ट्रिक कंपनी शुरू की। सिर्फ 1887 और 1888 में ही tesla को अपने इन्वेंशंस के लिए 30 पेटेंट्स ग्रांट किए गए।
आप अनुमान लगा सकते हैं कि आज एक पेटेंट हासिल करना भी कितना मुश्किल है। 1887 में tesla ने इंडक्शन मोटर को डेवलप किया, जो ऑल्टरनेटिंग करंट यानी एसी पर चलती थी। यह एक बहुत बड़ा इन्वेंशन था जो आज भी बड़े स्केल पर यूज किया जाता है। उनके इस आविष्कार के सम्मान में ही आज नायग्रा फॉल्स के पास उनकी स्टैच्यू बनाई गई है, जहां वो बड़े ही शान से एक इंडक्शन मोटर के मॉडल पर खड़े हुए हैं। दोस्तों, tesla के इन इन्वेंशंस ने जल्द ही पूरे अमेरिका में उन्हें प्रसिद्ध कर दिया, जिसके कारण वो एडिसन के एक राइवल बिजनेसमैन जॉर्ज वेस्टिंगहाउस की नजर में आ गए। आइए देखते हैं tesla ने वेस्टिंगहाउस की कंपनी में क्या कंट्रीब्यूशंस दिए। Tesla and Westinghouse. 1888 में उन्हें American Institute of Electrical Engineers में लेक्चर देने के लिए बुलाया गया। यहां उन पर जॉर्ज वेस्टिंगहाउस की नजर पड़ी। जॉर्ज वेस्टिंगहाउस भी एक इन्वेंटर थे जिन्होंने बॉस्टन में पहला एसी पावर सिस्टम लॉन्च किया था और एडिसन के कंपेटिटर थे। यहां वॉर ऑफ करंट्स का एक किस्सा काफी फेमस है। 1880s में यह कंपटीशन एडिसन और वेस्टिंगहाउस के बीच शुरू हुआ। यह लड़ाई थी इलेक्ट्रिक पावर ट्रांसमिशन सिस्टम को डेवलप करने की। एडिसन की कंपनी डीसी इलेक्ट्रिसिटी को प्रमोट कर रही थी और वेस्टिंगहाउस की कंपनी एसी इलेक्ट्रिसिटी की सपोर्टर थी। अगले 10 साल तक दोनों कंपनीज अपने ट्रांसमिशन सिस्टम की सुपेरियोरिटी प्रूव करने में लगी रही। एसी इलेक्ट्रिसिटी में nikola tesla के इनोवेशंस और इन्वेंशंस ने वेस्टिंगहाउस को इस वॉर ऑफ करंट्स में जीत दिलाने में मदद की और धीरे-धीरे डीसी इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कम होता चला गया। आज का modern transmission system mainly AC electricity पर ही आधारित है। वेस्टिंगहाउस ने tesla को हायर किया और उनकी एसी मोटर की डिजाइन्स को पेटेंट करवाया। ऑल्टरनेटिंग करंट के इन पेटेंट्स ने tesla को वेल्थी बनाने में मदद की और अब वो अपने खुद के इंटरेस्ट्स को फॉलो करने में सक्षम थे। अगले 12 साल मैनहट्टन में रहकर tesla ने कई वर्कशॉप्स और लेबोरेटरीज में काम किया। 1890 में nikola tesla ने वायरलेस लाइटिंग पर काम करना शुरू किया। उन्होंने इलेक्ट्रिकल पावर को बिना किसी वायर की मदद से ट्रांसमिट करने का दावा किया। 1893 में tesla ने फिलाडेल्फिया के फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट में यह बताया कि एक समय ऐसा आएगा जब लोग इसी तरह के वायरलेस मीडियम से सिग्नल्स ट्रांसमिट कर सकेंगे। यानी आज हम जिन रेडियो वेव्स का इस्तेमाल डेटा ट्रांसमिशन के लिए कर रहे हैं वो nikola tesla पहले ही इमेजिन कर चुके थे। इसमें कोई शक नहीं है कि वो एक फ्यूचरिस्ट भी थे। दोस्तों, आइए अब nikola tesla के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस पर भी नजर डालते हैं। Important inventions of Nikola Tesla.
दोस्तों, nikola tesla का सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेंशन ऑल्टरनेटिंग करंट के जनरेशन और ट्रांसमिशन को ही माना जाता है। उनके द्वारा डिजाइन किया गया यह सिस्टम आज पूरी दुनिया में स्टैंडर्ड बन चुका है। इसके अलावा tesla ने हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का भी इन्वेंशन किया। नायग्रा फॉल्स में उनकी मदद से ही एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेटर बनाया गया, जिसमें ऑल्टरनेटिंग पावर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। यह पावर स्टेशन दुनिया का पहला मॉडर्न हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन था। जल्द ही उनकी जनरेटर की टेक्नोलॉजी को पूरी दुनिया में इंप्लीमेंट किया जाने लगा। आज न सिर्फ हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स में बल्कि हर तरह के पावर जनरेशन में tesla द्वारा डिजाइन किए गए जनरेटर्स का यूज किया जाता है। tesla की बनाई पहली इंडक्शन मोटर आज हम किसी न किसी रूप में हर दिन इस्तेमाल करते हैं, चाहे वैक्यूम क्लीनर्स हों या हेयर ड्रायर्स या फिर mechanical power tools, induction motor हमारी डेली लाइफ का हिस्सा है। nikola tesla और उनके इंडक्शन मोटर के इन्वेंशन के सम्मान में आज इलॉन मस्क ने tesla मोटर्स को यह नाम दिया। tesla मोटर्स आज दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक कार कंपनी है। tesla का अगला इंपॉर्टेंट इन्वेंशन था tesla कॉइल, जो एक तरह का ट्रांसफॉर्मर था जिसका इस्तेमाल उन्होंने इलेक्ट्रिकल लाइटिंग, फॉस्फोरेसेंस और यहां तक कि एक्सरे जनरेशन में भी किया। उन्होंने दावा किया कि tesla कॉइल का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी के वायरलेस ट्रांसमिशन के लिए भी किया जा सकता है। अपने जीवन का काफी समय उन्होंने इसी के शोध में निकाला। आज की सेलफोन कंपनीज tesla कॉइल की टेक्नोलॉजी के पोटेंशियल पर लगातार काम कर रही हैं। tesla पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने रेडियो वेव्स की मदद से एक रिमोट कंट्रोल्ड बोट का डेमोन्स्ट्रेशन किया। आज ये रिमोट टेक्नोलॉजी वाइड स्केल पर यूज हो रही है। इसके अलावा ड्रोन्स का वर्किंग प्रिंसिपल भी इसी से प्रेरित है। दोस्तों, आज रेडियो वेव्स के द्वारा किए जा रहे वायरलेस कम्युनिकेशन का श्रेय भले ही हम मार्कोनी को देते हैं, लेकिन उनके इन्वेंशन करने के दो साल पहले से ही tesla इस पर काम कर रहे थे। उन्होंने पेटेंट फाइल भी किया, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए। फिर भी उनके कंट्रीब्यूशन को दरकिनार नहीं किया जा सकता। आज hotels, road signs, buildings etcetera में जहां भी आप नियॉन लाइट्स देख रहे हैं, ये टेक्नोलॉजी भी nikola tesla के प्रिंसिपल्स पर काम कर रही है। दोस्तों, ये तो सिर्फ एक छोटी सी झलक मात्र थी। nikola tesla ने 26 अलग-अलग कंट्रीज में कुल 278 पेटेंट्स अपने नाम करवाए। उनके कुछ पेटेंट्स तो ऐसे भी थे जिनका लेखा जोखा नहीं रखा गया, और कुछ इन्वेंशंस थे जिन्हें पेटेंट प्रोटेक्शन नहीं दी गई। किसी एक आदमी के लिए एक जीवन में ऐसा कर पाना शायद इंपॉसिबल कहा जा सकता है। nikola tesla के बारे में एक क्वालिटी और भी थी जिसके बारे में आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। वो क्वालिटी थी उनकी आइडेटिक मेमोरी। आइडेटिक मेमोरी।
दोस्तों, आइडेटिक मेमोरी उस एबिलिटी को कहते हैं जहां एक इंसान किसी भी चीज को सिर्फ एक बार देखकर उसको अपनी मेमोरी में लंबे समय तक रख पाता है। बताया जाता है कि tesla के पास भी आइडेटिक मेमोरी थी। उन्होंने अपने जीवन में कई किताबें पढ़ी। खास बात यह थी कि वो पूरी की पूरी बुक्स को मेमोराइज कर लिया करते थे और ऐसा बताया जाता है कि उनकी फोटोग्राफिक मेमोरी थी, यानी पूरी किताब को वो एक पिक्चर के फॉर्म में माइंड में स्टोर कर लेते थे। tesla ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में बताया कि उन्होंने एक इन्वेंशन को अपने माइंड में ही बड़े प्रिसिशन के साथ कर लिया था। इस टेक्निक को पिक्चर थिंकिंग भी कहा जाता है। वो किसी भी प्रोजेक्ट पर काम करते वक्त ड्राइंग्स नहीं बनाया करते थे, बल्कि अपनी मेमोरी से काम करते थे। दोस्तों, ये थी कहानी nikola tesla की, जिन्होंने शायद आज 21वीं सदी की दुनिया की नींव रखी। कंक्लूजन, nikola tesla वास्तव में एक ऐसे विजनरी थे जिन्होंने ह्यूमैनिटी की हिस्ट्री को बदल कर रख दिया। उनका विजन हमेशा ही अपने कंटेम्प्रेरी से कहीं आगे था। उन्होंने एक सेंचुरी पहले ही एक ऐसी दुनिया की कल्पना की जहां लोग रेडियो वेव्स के माध्यम से कम्युनिकेट कर पाते। वो इन्वेंशन से डरते नहीं थे। tesla को अपने जीवन में कई दुविधाओं का सामना भी करना पड़ा, लेकिन उनका सामना करके भी वो एक लेजेंड बन गए। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि nikola tesla अभी तक के सबसे ग्रेटेस्ट इन्वेंटर थे? <laughs> शायद हाँ, क्योंकि शायद ही ऐसा कोई साइंटिस्ट हुआ होगा जिसने हमारे जीवन के लगभग हर पहलू में कोई ना कोई योगदान दिया और आज भी लोग उनके इन्वेंशन से सीख रहे हैं। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।